तुलसी के पौधे को तुलसी के पौधे को साक्षात देल का रूप माना जाता है तुलसी को धन की देवी लक्षमी का दर्जा दिया गया है जाहिर है अगर आपके जीवन में कोई आर्थिक समस्या चल रही है तुलसी के पौधे की पूझा करने और तुलसी से जुड़े उपाय करने से आपको जरूर लाब मिलेगा लेकिन इससे पहले आपको यह जाना होगा कि वास्तु और जोतिस सास्त्र में बताएगे तुलसी के मुख्य नियम क्या है और तुलसी के पौधे को जल चढ़ाने का सही तरीका क्या है तो आई ही देखते हैं तुलसी के वास्तु उपाय आप नियमेत रूप से तुलसी की पूझा कर सकते हैं लेकिन साम के समय इसे चुना नहीं चाहिए इसके अलावा एकादशी रविवार, चंद्र और शूरिग रहन के दिन में तुलसी का सपर्स नहीं करना चाहिए रविवार के दिन भी तुलसी को जल चढ़ाने के लावा कच्चा दूद भी चढ़ा सकते हैं मानिता है कि दूद चढ़ाने से दुर्भा के दूर होता है आईए जानते हैं कि तुलसी को जल चढ़ाने का सही तरीका क्या है तुलसी के पौधे को कभी भी किचन या बात्रूम के एक पास नहीं रखना चाहिए पूजा कक्ष के खिड़की के पास तुलसी का पौधा रख सकते हैं यदि आप प्रते दिन तुलसी की परिक्रमा करना चाहते हैं तो जल चढ़ाते समय तुलसी के पौधे की तीन बार परिकरवा करें आपको सबसे पहले शूरी को जल और फिर तुलसी को जल चढ़ाना है तुलसी को जल चढ़ाते समय इस मंद्र का ज़ाप करना है बहाँ प्रशाद जननी, सर्व सौभाग वर्धिनी, अधिक व्याधी हर निठ तूलसी ट्वा नमस्तू दे इस जाप को करने से आपको जल भी इस तुलसी पूजन का वायदा होता दिखेगा अब के लिए इतना ही बाकी अन्नेंट अपडेट्स जाननें के लिए जुड़े रहे हमारे देशित न्यूट पे धन्यवाद